Hey everyone, how are you all. So कैसे हो आप लोग। सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है it ends with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो में हमने देखा था वीडियो नंबर थर्टीन, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर फोर्टीन की और जो एक्चुअली में ये बुक में है ये है chapter number eight. So video शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो, उन सबके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अब होता क्या है ना, जैसी लिली पहुँचती है घर पे तो जो लूसी होती है ना वो कहती है हमें ना कुछ बात करनी चाहिए। और जो लूसी होती है ना वो काउच पे बैठी हुई होती है, जो उसका मस्कारा होता है ना सब फैला हुआ होता है उसके गल गाल तक। और जो लिली होती है मन में सोचती है इसको क्या हुआ यार अचानक से। अब जो लिली होती है ना फटाफट अपना पर्स साइड में रखती है और उसके ना बगल में जाके बैठ जाती है। और जैसी वो बगल में बैठती है ना लिली, वो रोने लगती है लूसी बहुत ज़ोर ज़ोर के। अब जो लिली होती है कहती है क्या हुआ यार, क्या तुमसे Alex ने ब्रेकअप कर लिया? अब जो लूसी होती है ना वो अपना सर हिला के मना करती है। अब ये चीज़ ना लिली को और ज़्यादा डरा देती है और लिली मन में सोचती है ना प्लीज़ ये मत कहना कि तुम्हें कैंसर है। अब जैसी ना लिली उसका हाथ पकड़ती है लूसी का तो वो देखती है ना उसने रिंग पहन रखी होती है और लिली कहती है ना कि लूसी तुमने इंगेजमेंट कर ली। अब जो लूसी होती है ना वो हाँ कहती है, कहती है ना कि मुझे माफ़ करना यार, मुझे पता है अभी भी छः महीने हैं लीज़ को ख़त्म होने के लिए इस घर की, लेकिन Alex चाहता है ना कि मैं उसके साथ शिफ्ट हो जाऊँ। अब जो लिली होती है ना वो कुछ टाइम के लिए तो सोचती है कि मतलब ये इसके लिए रो रही थी कि वो लीज़ ख़त्म हो रही है वो इसलिए रो रही है। अब वो क्या करती है ना टिश्यू उसके हाथ में देती है, वो ना टिश्यू आंखें पोंछती है अपनी टिश्यू से और फिर कहती है ना मुझे पता है यार लिली ये बहुत ज़्यादा ख़राब है क्योंकि तुम्हें ना अकेला रहना पड़ेगा, मैं यहाँ से जा रही हूँ और तुम अकेले रहोगी, तुम्हारे पास कोई भी नहीं होगा रहने वाला। अब जो लिली होती है मन में सोचती है कि ये क्या हो रहा है। अब जो लिली है ना वो कहती है लूसी तुम मेरी टेंशन मत लो यार, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, I promise. अब जो लूसी होती है ना वो उसको देखती है और उसके ना एक्सप्रेशन बदल जाते हैं और कहती है सच्ची। अब जो लिली होती है ना वो मन में सोचती है कि यार पूरी दुनिया में इसको ऐसा क्यों लगता है कि मतलब मैं ऐसी हूँ। अब जो लिली होती है ना कहती है हाँ मैं मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ ना, मैं तुमसे बिल्कुल भी तुम्हें कोई गुस्सा हूँ, मैं खुश हूँ तुम्हारे लिए यार। अब ये देख के तो ना जो लूसी होती है वो क्या करती है अपने हाथ फैला के ना जल्दी से उसको गले लगा लेती है लिली को और कहती है ना thank you lily यार। अब जो लूसी होती है ना वो रोते रोते भी हंसने लगती है और कहती है ना कि चलो मैं जाके ना Alex को बता के आती हूँ, वो बहुत चिंता कर रहा था कि तुम मुझे बाहर नहीं आने दोगी जब तक लीज ख़त्म नहीं होती है। और अपना पर्स लेके ना सामने वाले दरवाजे से चली जाती है। और जो लिली होती है ना वो आराम से काउच पे बैठती है, सीलिंग को देखती है और मन में सोचती है ना क्या ये मेरे साथ कोई खेल खेल रही थी। और ये सोच के ना जो लिली है वो हंसने लगती है क्योंकि वो खुद भी नहीं चाहती थी कि वो उसकी लूसी के साथ रहे और उसको ये लगता है ना कि भाई वो ये खुद चाहती थी कि ऐसा हो उसके साथ और ये अब सारा घर उसका होगा। और लिली सोचती है ना कि सबसे अच्छी बात तो ये है ना कि उन्हें सोचना नहीं पड़ेगा कि रायले और वो सेक्स कहाँ करें क्योंकि उनके पास पूरी जगह है और उनको ये भी चिंता नहीं रहेगी ना कि घर में कोई है कि दिक्कत होगी, कोई नहीं है, अब आराम से वो लोग सेक्स कर सकते हैं। और जो लास्ट टाइम जो लिली ने रायले से बात करी थी ना वो तभी बात करी थी जब शनिवार को वो उसके अपार्टमेंट से निकल रही थी। और तो और उन्होंने एग्री करा था ना कि वो रिलेशनशिप को एक ट्रायल रन पे करेंगे, कोई कमिटमेंट नहीं है, बस एक रिलेशनशिप वाली ना फीलिंग आनी चाहिए और कुछ भी नहीं। अब मंडे की रात हो चुकी है और लिली ना अभी भी थोड़ी डिसअपॉइंटेड है क्योंकि ना अभी तक उसने उसकी आवाज़ भी नहीं सुनी।
लिली ने अपना फ़ोन नंबर दिया था सैटरडे को जब वो लोग अलग हो रहे थे, लेकिन उसको ना लिली को ये लगता है कि मुझे तो ना टेस्टिंग के एटिकेट्स भी नहीं आते कि कैसे मैसेज करना चाहिए, और ख़ासकर जब चीज़ें ट्रायल रन में हो तो बिल्कुल भी नहीं। और इसके बावजूद भी लिली ये डिसाइड करती है ना कि भाई मैं वो पर्सन नहीं होंगी फर्स्ट जो उसको मैसेज करूँगी। और वो अपने आप को ना इंगेज करने के लिए ना वो पुरानी वाली जो उसकी डायरी होती है ना वो पढ़ने की कोशिश करती है कि भाई वो याद कर ले। और वही सोचती है ना उस बंदे का इंतज़ार करने से अच्छा है जिसके साथ मैं सेक्स करने वाली हूँ उस बंदे के बारे में पढ़ लिया जाए जिसके साथ मैंने पहली बार सेक्स किया था, ताकि थोड़ा ना कुछ पुरानी यादें ताज़ा हो जाएँ। अब वो अपनी डायरी निकाल के ना पढ़ना शुरू करती है। अब उसमें लिखा होता है ना कि डियर एलन, तुम्हें पता है जो मेरे परदादा जी थे उनका नाम था एलिस, और मैं अपनी पूरी ज़िंदगी यही सोचती रही कि इतने बूढ़े आदमी का नाम जो कि वो मर गए, तो जब मैं वो मर गया उसके बाद मैं उनकी ऑब्लेटरी पढ़ रही थी, मतलब उनकी जीवनी जो होती है ना, कई चीज़ें लिखी होती है पारिवारिक, वो पढ़ रही थी, तो मुझे यकीन नहीं हुआ कि उनका नाम एलिस था। और फिर मुझे पता चला कि उनका नाम तो असली में एलिस था ही नहीं, उनका जो असली नाम था वो था लेवी सैमसन। और मुझे इसका कोई भी आइडिया नहीं था। जब मैंने अपनी दादी माँ से पूछा कि ये एलिस नाम कहाँ से आया, तो उन्होंने मुझे बताया ना कि जो उनके पहले के दो अक्षर थे एल और एस, तो हर कोई ना उनको एल एस कहने लगा। अब जब वो एल एस कहने लगा ना तो वो एलिस में कन्वर्ट हो गया, और कई सालों तक उनका फिर यही नाम चलता गया। और मुझे हमेशा से यही लगता था कि मेरे परदादा जी का नाम एलिस है। और फिर मैं ना तुम्हारे नाम को देखती हूँ तो मुझे वही चीज़ याद आती है, एलन। क्या ये तुम्हारा असली का नाम है या तुमने भी मेरे परदादा जी की तरह कुछ अपने इनिशियल्स रख लिया और तुम भी लोगों को धोखा दे रही हो, एल डॉट एन। और मैं ये तुमसे पूछ रही हूँ एलन। और मैं नाम की बात करूँ ना तो Atlas नाम ना बहुत वियर्ड सा नहीं लगता है ना। कल हम लोग ना साथ में बैठ के तुम्हारा शो देख रहे थे, तभी मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा ये तुम्हें नाम कहाँ से मिला, और उसने कहा ना कि उसको कुछ भी नहीं पता। और मैंने बिना कुछ सोचे समझे मैंने उसको ये बोला ना कि तुम्हें अपनी मम्मी से पूछना चाहिए कि तुम्हें नाम कहाँ से मिला। और Alex ने ना लिली को देख के कहा कि अब इस चीज़ के लिए ना बहुत देर हो चुकी है। अब लिली कहती है ना मुझे नहीं पता कि इसकी मम्मी मर गई या फिर हो सकता है इसकी मम्मी ने इसको किसी को दे दिया हो, लेकिन हम लोग पिछले कुछ हफ्तों से ना दोस्त हैं, लेकिन मैं अभी भी ना उसके बारे में ज़्यादा कुछ जानती नहीं हूँ, बस मुझे इतना पता है कि वो कहाँ रहता है। और मैंने उससे पूछने की कोशिश करी है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ना कि अभी भी ट्रस्ट इश्यूज़ हैं थोड़े से, और ट्रस्ट इश्यूज़ होना ना बड़ी कॉमन सी बात है, और मैं इसके लिए ना उसको ब्लेम नहीं करूँगी बिल्कुल भी, लेकिन मैं उसकी चिंता करती हूँ क्योंकि अब ना ठंडे आने वाली हैं और बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाएंगे अगले हफ्ते से। और तो और उस घर में इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं है, ना ही उस घर में बिजली है, ना ही हीटर है, और तो और मुझे तो ये समझ नहीं आता कि शायद उसके पास कंबल भी है या नहीं है। और मैं नहीं चाहती ना कि जो मेरा दोस्त है वो ऐसे करके ना एकदम ठंड से मर जाए, क्योंकि ये चीज़ बहुत ख़राब होगी एलन। और मैं कोशिश करूँगी ना कि अगले हफ्ते कुछ कंबल वम्बल ढूंढ के उसको दे सकूँ, ताकि उसके लिए ना थोड़ी ये सर्दियाँ आसानी से कट सकें। लिली। अब जो उसने अगला इंसिडेंट लिखा होता है ना उसमें लिखती है वो, डियर एलन, मुझे पता है ना कि अगले हफ्ते से ना बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ने वाली है, तो भाई जो मेरा गार्डन है ना मुझे फटाफट उसको ना सही करना पड़ेगा। और जो भी उसने ना गाजर वाजर लगाई थी वो सब निकालने लगती है।
और वहाँ पे ना थोड़ी सी खाद वाद डाल के ना वो लोग छोड़ने लगते हैं ताकि भाई थोड़ा अच्छा हो जाए, जो ठंडे हैं वो कट जाए। और जो Atlas होता है ना वो उसकी मदद करता है, वो चाहता है कि वो उसकी मदद करे लिली की। और जो Atlas था ना उसने मुझसे कई सारे सवाल पूछे कि कैसे गार्डनिंग करते हैं, और मुझे ऐसा लगता है ना कि उसको इंटरेस्ट है जो काम मैं करती हूँ। फिर वो कहती है ना कि मैंने उसको सिखाया कि भाई कैसे पेड़ों को लगाया जाता है, पौधों को लगाया जाता है, कैसे सब कुछ करा जाता है और कैसे तरीके से काम करो कि भाई जब बर्फ़ पड़े ना तो ये चीज़ें ज़्यादा डैमेज भी ना हो। और जो मेरा गार्डन है ना वो बड़ा छोटा सा है, मे बी शायद दस बाय बारह फीट का गार्डन होगा, लेकिन जो मेरे पापा थे ना मुझे उन्होंने अलाउ करा कि मैं अपने बैकयार्ड में ये कर सकूं। जो Atlas था ना उसने सब कुछ कवर कर दिया, जबकि मैं आराम से अपने पैर फैला के ना बैठा हुई थी। ऐसा नहीं है कि मैं आलसी हूँ, बट बात यह है ना कि वो चाहता था कि वो मेरी मदद करे, तो मैंने उसको काम करने दिया। और मैं एक चीज़ तो कह सकती हूँ, ये ना बड़ा हार्ड वर्किंग है, या फिर हो सकता है कि ये अपने आप को ना बिजी रखना चाहता हो ताकि इसके ख-, दिमाग में बाकी के ख्याल ना आए, तो इसलिए मेरी जान पूछ के ज़्यादा से ज़्यादा मदद करना चाहता हूँ। और जैसे ही वो काम फिनिश करता है ना वो आके मेरे बगल में बैठ जाता है। अब जो Atlas है ना वो लिली से पूछता है कि तुम्हें ये उगाने का शौक क्यों है। अब जो लिली है ना वो उसकी तरफ देखती है, आराम से उसको देखती है और क्या करती है ना, उसको ये मन में लगता है कि ये एकमात्र ऐसा है जो मेरा बेस्ट फ्रेंड है जिसको मैं कह सकती हूँ, क्योंकि आज तक ना किसी को भी ये नहीं पता था कि मैं गार्डनिंग भी करती हूँ। इसने तो मुझसे पूछ रहा है। और तो और मेरे स्कूल में भी दोस्त हैं, लेकिन वो कभी भी ना मेरे घर नहीं आते, ना मैं उनके घर जाती हूँ। मेरी मम्मी ने कभी मुझे अलाउ नहीं करा कि भाई मैं उनके घर पे जाके स्टे कर सकूँ, और ना ही वो मेरे घर पे आएँ। अगर वो मेरे घर पे आएंगे तो कहीं पता चले लिली के जो पापा हैं वो गुस्सा करें, उसमें मम्मी पापा फिर ये बात सबको फैल जाए कि ऐसे ऐसे इसके पापा बिहेव करते हैं। और जो लिली के पापा हैं ना वो कभी अलाउ नहीं करते लिली को कि वो दूसरों के घर जाए, उनके फ्रेंड्स के घर, क्योंकि अगर लिली दूसरों के घर जाएगी तो उसको पता चल जाएगा कि भाई जो दूसरों के मम्मी पापा हैं वो कैसे एक दूसरे को प्यार करते हैं, कैसे रहते हैं। और ये चीज़ शायद वो उसके पापा नहीं चाहते, इसलिए वो अलाउ नहीं करते, और ताकि ये लगे ना कि लिली को कि भाई जैसा हमारा घर है ना ये नॉर्मल है। और जो Atlas था ना वो उसका एकमात्र ऐसा दोस्त था जिसने जो उसके घर में आया, और तो और उसने उससे पूछा कि भाई उसको गार्डनिंग क्यों पसंद है, वो क्यों करती है। और ये चीज़ ना लिली को अच्छी भी लगती है। अब जो लिली होती है ना वो घास उखाड़ती है और उसको ना फाड़ने लगती है और कहती है ना कि जब मैं 10 साल की थी मेरी मम्मी को ना एक सब्सक्रिप्शन फ्री मिला था वेबसाइट का जिसका नाम था सीड्स एनोनिमस, और हर महीने ना कुछ सीड के पैकेट आते थे और उसके साथ साथ ना एक मेल आता था इंस्ट्रक्शन का कि भाई कैसे आपको सीड लगानी है ज़मीन में। और हर दिन ना मैं स्कूल से भाग के आने के बाद सीधे बैकयार्ड में जाती थी देखने की भाई वो कितने उग रहे हैं, कितने उग रहे हैं। और मुझे ना ये चीज़ देख के बड़ी अच्छी सी लगती थी, क्योंकि जब कोई चीज़ बड़ी होती है ना तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई वो मुझे रिवॉर्ड मिल रहा है उस चीज़ का। अब जो लिली होती है ना वो देख पा रही होती है कि जो Atlas है ना वो उसको ही देख रहा है, और वो पूछता है उससे कि रिवॉर्ड किस चीज़ का। अब जो लिली होती है ना वो कहती है प्लांट को ना सही तरीके से प्यार करने का। और जो प्लांट होते हैं ना वो आपको रिवॉर्ड देते हैं जब आप उनको सही तरीके का प्यार देते हो। अगर आप उनके प्रति ना गुस्सा करोगे या उनको देखोगे नहीं, देखभाल नहीं करोगे ना, तो वो आपको कुछ नहीं देंगे। लेकिन अगर आप उनकी केयर करोगे, उन्हें प्यार करोगे, उनको सही तरीके से रखोगे, तो वो आपको रिवॉर्ड देंगे।
फ्रूट्स की फॉर्म में, वेजिटेबल की फॉर्म में, या हो सकता है फूल की फॉर्म में। अब लिली देखती है ना जो उसके हाथ में घास होती है वो उसने पूरी फाड़ दी होती है, फिर उसको ना अपनी फिंगर्स में यहाँ वहाँ प्ले करती है उसके साथ। अब जो लिली होती है ना उसको पता है कि Atlas उसको देख रहा है, तो वो ना उसको देखना नहीं चाहती। वो क्या करती है ना अपनी नज़रें गार्डन की तरफ कर लेती है। और जो Atlas होता है ना वो कहता है कि यार हम दोनों ना एक जैसे हैं। अब जो लिली होती है ना वो उसको देखती है, कहती है कौन, तुम और मैं? अब जो Atlas होता है वो कहता है नहीं, प्लांट और ह्यूमंस, जो प्लांट है ना उनको भी प्यार चाहिए होता है तभी वो सर्वाइव कर पाएंगे, और ह्यूमंस भी ऐसे ही हैं। और हम प्यार के लिए अपने माता पिता पे रहते हैं, वो हमें बचपन से प्यार देते हैं ताकि हम ज़िंदा रह सकें। अगर हमें अपने माता पिता से अच्छा प्यार मिलता है ना तो हम एक अच्छे आदमी बन जाते हैं, लेकिन अगर हमें वो नज़रअंदाज कर देते हैं, और ये कहते ही ना जो उसकी आवाज़ होती है Atlas की वो थोड़ी गिर जाती है, वो कहीं सैड फील करने लगता है और ना उठ के ना अपने जो कपड़े होते हैं गंदे उसको पोंछने लगता है मिट्टी विट्टी से, और कहता है ना कि अगर हमें उन्हें निगलेक्ट कर दिया तो हम बेघर हो जाते हैं और हम कुछ भी अपनी ज़िंदगी में मीनिंगफुल नहीं कर पाते। अब जब ये लिली ये बात सुनती है ना तो उसका दिल पसीज जाता है। वो सोचती है यार कि मतलब मैं इसको क्या बोलूँ और ये अपने बारे में ऐसा क्यों सोचता है। और जैसी लिली को लगता है ना कि ये उठने वाला है, जो लिली होती है ना वो उसका नाम लेती है कि Atlas. अब जो Atlas होता है ना वो भी घास में बैठ जाता है, और जो लिली होती है ना उसको जो कई सारे पेड़ लगे होते हैं ना उसको दिखा के कहती है ना जिसमें एक ओक ट्री लगा होता है, और वो कहती है कि तुम वो पेड़ देख रहे हो, इन इतने सारे पेड़ों के बीच में एक ना बहुत बड़ा पेड़ खड़ा होता है ओक ट्री का। और जो Atlas होता है ना वो उस पेड़ को देखता है। जो लिली होती है ना वो कहती है कि देखो वो अपने आप बड़ा हुआ है। बहुत सारे पौधे होते हैं ना जिनको बहुत केयर करनी पड़ती है ताकि वो ज़िंदा रह सके, लेकिन तुम ना ट्री हो, और जो ट्री होता है ना वो कभी किसी पर डिपेंड नहीं रहता, वो अपने आप खुद ही बड़ा हो जाता है। और जो लिली होती है ना उसको खुद समझ नहीं आ रहा होता कि मैं ये इससे क्यों कह रही हूँ और ये कैसे मेरे अंदर से बाहर निकल रहा है। लेकिन मैं ना ये उसको बताना चाहती थी कि तुम बहुत स्ट्रांग हो, तुम अपनी ज़िंदगी में ना बहुत कुछ करोगे। मैं उसको अच्छे से नहीं जानती, लेकिन मैं इतना पता है कि ना वो बहुत टफ है, और तो और अगर मैं उसकी सिचुएशन में होती तो शायद मैं इतनी टफ नहीं होती। अब जो उसकी आंखें होती हैं ना Atlas की, वो उसी पेड़ पे टिक जाती हैं और वो उसको ना कई देर तक देखा रहता है बिना पल के झपकाए। और जब फिर फाइनली ना जब वो उस पेड़ को देखता है, नज़रें उससे हटाता है ना, तो उसके चेहरे पे एक स्माइल हो जाती है। और ये देख के ना लिली को भी अच्छा लगता है, क्योंकि भाई उसको ये लगता है ना कि चलो एटलीस्ट ये इतना उदास तो नहीं है। अब फिर जो Atlas होता है ना वो कहता है हाँ हम लोग सेम है। अब जो लिली होती है ना कहती है कौन, पौधे और इंसान? तो जो Atlas होता है कहता है नहीं, तुम और मैं। अब लिली लिखती है ना कि एलन, मुझे नहीं पता उसने नोटिस करा नहीं करा, लेकिन वो सिचुएशन ना मेरे लिए बड़ी ही अजीब थी और मैं उस वक्त पे कहती क्या। जैसे ही वो खड़ा हुआ ना और वो जाने लगा कि वो अपने घर की तरफ जा रहा था, मैंने उससे कहा कि Atlas रुको। उसने ना मेरी तरफ देखा और फिर ना मैं उसको पॉइंट आउट करा कि तुम्हें ना जाने से पहले शावर लेना चाहिए, क्योंकि जो खाद है ना वो गाय के गोबर से बनी होती है। अब वो क्या करता है ना, वो उठता है और पीछे देखता है ना तो सब उसकी जो पैंट होती है ना, कपड़े ख़राब हो चुके होते हैं। अब वो कहता है ना Atlas कि गाय का गोबर, उससे खाद बनती है सच्ची।
अब जो लिली होती है ना वो हाँ कहती है, फिर वो ना हंसने लगता है Atlas, और जो Atlas होता है ना फिर वो हंसने लगता है, वो दोनों हंसते हैं। उसके बाद उसने क्या करा, अपने कपड़े साफ़ करे, वो लोग हंस रहे थे, उसने क्या करा बैग में हाथ डाला, बैग लिली के कंधों पे रखा और फिर ना लिली के भी कपड़े झाड़े। तब लिली लिखती है ना कि एलन मैं तुम्हें सही बताऊँ, जो अगला सेंटेंस मैं लिखने जा रही हूँ ना वो मैंने आज तक कभी नहीं लिखा, कभी नहीं बोला, लेकिन जब वो मेरे कपड़े साफ़ कर रहा था ना तो मैं बहुत ज़्यादा टर्न ऑन हो गई थी। और कुछ मिनट बाद ना हम लोग फिर से ज़मीन पे लेट गए थे और तो और हम लोग एक दूसरे को देख के हंस रहे थे। और फाइनली ना वो उठा फटाफट, क्योंकि उसको पता था कि भाई इससे पहले लिली के पापा मम्मी आ जाएं, वो फटाफट निकलना चाहता था। जब वो शावर में था ना मैंने अपने हाथ धुले, मैं वहाँ पे खड़ी रही और मुझे ये लग रहा था ना कि मतलब हम दोनों एक जैसे कैसे हैं। उसने जब ये बोला था तो ये कॉम्प्लीमेंट था और मुझे खुद को भी नहीं पता ये था क्या या वो क्या कहना चाहता था। उसको ये लगता था कि मैं स्ट्रांग नहीं हूँ, लेकिन जो भी था ना मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। और उस मोमेंट में ना मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई मैं बहुत ज़्यादा वीक भी हूँ। और मुझे ऐसा लगता है ना कि जब भी मैं उसके साथ होती हूँ ना तो मुझे बड़ा अलग किस्म का फील होता है। और मुझे ऐसा लगता है ना कि मैं कब तक अपनी जो ये चीज़ें चल रही है मैं अपने माँ बाप से छुपाऊंगी, कब तक वो उस घर में रहेगा, क्योंकि जो भाई महीने में विंटर्स होते हैं ना, ठंड होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। और तो और बिना हीटर के ना वो सर्वाइव भी नहीं कर पाएगा, ना ही उसके पास ब्लैंकेट्स हैं, तो वो कैसे सर्वाइव करेगा ये मुझे भी नहीं पता। मैंने ना अपने घर में जो भी मेरे ब्लैंकेट्स थे कोशिश करी मैं उसको ढूंढ के उसको दे दूँ, लेकिन जब तक मैं उसको दे पाती ना वो शावर से निकल के फटाफट जा चुका था, क्योंकि ऑलरेडी शाम के पाँच बज चुके थे और मम्मी पापा आने वाले होंगे, इसलिए वो चला गया। और होप सो ना मैं उसको जब वो कल आएगा तो मैं उसको कल दे दूँगी लिली। तो ये था इस वीडियो में, एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.